मुंबई के नेरू नगर में मामूली विवाद में एक शक्स ने मा बेटे पर चाकू से हमला कर दिया इलाज के दवरान बेटे की मौत हो गई जबकि मा जिन्दगी और मौत से जंग लड़ रही है बताया जा रहा है कि एक तीन साल के पोते को लेकर महिला घर के दरवाजे पर बैठी थी और खेल रहे उस बच्चे के पास में ही एक कुटा भी बैठा था तभी महाँ पर शेखर नायर नाम का एक वेक्ति आता है और महिला से कुट्टे के पास बच्चे को खेनने को लेकर जगड़ा इन दोनों में हो जाता है इस जगड़े के बीच में महिला का 20 साल का बेटा सुरच करनोजिया भी पहुंच जाता है विवाद इतना बढ़ जाता है कि तभी शेखर चाकू से मा और उसके बेटे सुरच करनोजिया पर हमला कर देता है परिवार वाले ततकाल अस्पताल लेकर गए मगर इलाज के दावरान सुरच करनोजिया की मौत हो गई और मा का इलाज अभी जारी है पुलिस ने इस पूरे मामले में IPC की धारा 302-307 के तहत मामला दर्ज कर आरूपी को ग्रफतार कर लिया है जब घर पे आया तो उसको अंदर बंद कर दिया वह चोटा अला बेटा कैसा चलागा है उसको चाकू मारा तो देवरानी को मारा चार 5-6 चाकू तभी उसको टाका भी लगे तो क्या उसको कोई बचाने के लिए छुडाने के लिए कोई भी नहीं है मैं काम पे था मुझे कुछ साड़े अट मुझे फोन आया मेरो को मेरी वाइफ का लाहाजद दिपक जली से भाई का उसे शेकर ने को चक्कू गुसाज दिया मैं वहां से भागते बागते आया और ऑस्पिटल में आया मैं तो मुझे दोक्तर ने बोला था बेठने के लिए मेरा भाई वाजू में लेटा था वो बिचाना लेटा था वो देख ले बिरे दिये वो बिचाना पड़ा है वो देख ले बिले बिला वो शेकर वो मेरा बच्चा केला था वो कुछते के साथ उसको मार की भगा रहा था मेरी मां बोली क्यू गाली दे रहा उसको लड़के सब्दों तो मेरी मा या कादली को अगिए मरे बाइग आया डाज अब मेरे मेरे बच्चे को भगा या मेरे बच्च को मेरे बाज़े को स्वी डाजसी मेरे वह कुछ दिया इसका चीड़ क। अब पटीव मत बूप सकी है होस्पिटल ले कर एंट तो क्या डौक्टर का किस दर का इलाज हो रहा था वह कुछ नहीं में स्विप गज़ां तुधर मेरा भाई लेता या सुट कुछ लेटा था तो के पहले दिऊ तो कि आपके सब से क्या डॉक्टर नहीं किये थे? आपके सब से क्या डॉक्तर नहीं किये थे?